Hello friends, welcome to my study sheet channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT PGT KVS NVS LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 43 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रैक्टिस सेट लगाना न भूलिए। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि एक राष्ट्रीय टीम का खिलाड़ी उत्तम परिणाम देने के लिए निरंतर प्रयास करे, इसके लिए उस टीम के कप्तान को विशेष रूप से कैसा होना चाहिए? सत्तावादी, अनुमतिबोधक, साधिकार कि लोकतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक यानी प्रजातांत्रिक, डेमोक्रेटिक। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोकतांत्रिक यानी प्रजातांत्रिक, जिसे डेमोक्रेटिक बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत को सम्मिलित नहीं करता? भार का प्रोग्रेशन, लगातार प्रशिक्षण का चक्र, इकोनॉमी ऑफ मूवमेंट। तो दोस्तों, इसमें भार का प्रोग्रेशन, लगातार प्रशिक्षण का चक्र, ये तीनों प्रशिक्षण के सिद्धांत हैं, बट इकोनॉमी ऑफ मूवमेंट ये कोई प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है। Option number D correct answer. Next question है, खेल प्रशिक्षण के एक माइक्रोसाइकिल की अधिकतम अवधि होती है। तो दोस्तों 10 मास, 12 मास, 6 मास, 9 मास, तो माइक्रोसाइकिल की अधिकतम अवधि कितनी होती है? 12 मास। दोस्तों, प्रशिक्षण चक्र में, ट्रेनिंग साइकिल में तीन साइकिल होती हैं, तीन काल होती हैं, माइक्रो साइकिल यानी माइक्रो चक्र, मीजो चक्र और माइक्रो चक्र, तीन काल होते हैं। माइक्रो चक्र सबसे बड़ा ट्रेनिंग चक्र होता है, जिसे ट्रेनिंग योजना भी बोला जाता है। यह 3 से 12 माह का होता है। एंड मीजो चक्र, मीजो साइकिल जिसे मासिक ट्रेनिंग चक्र या अवस्थन चक्र भी बोला जाता है, यह 3 से 6 सप्ताह का होता है। और माइक्रो चक्र जो सबसे सूक्ष्म चक्र होती है, इसको साप्ताहिक योजना भी बोला जाता है। यह सबसे छोटा होता है, यह 3 से 10 दिन का होता है या एक सप्ताह।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोसाइकिल की अवधि होती है कितना होता है? तीन से छह सप्ताह। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खेल प्रशिक्षण में समयबद्धता से निम्न में से कौन सा संबंधित नहीं है? मैक्रोसाइकिल, मेसोसाइकिल, माइक्रोसाइकिल, मायोसाइकिल। तो इसमें कौन सा संबंधित नहीं है दोस्तों? मायोसाइकिल कोई खेल प्रशिक्षण की समयबद्धता से संबंधित नहीं है। कौन है? तीन ट्रेनिंग साइकिल में तीन होते हैं, मैक्रो साइकिल, मेसो एंड माइक्रो। यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा, यह संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसाइकिल की साइकिल प्रशिक्षण की अवधि होती है सात दिन, पंद्रह दिन, इक्कीस दिन, तीस दिन। कितना होता है दोस्तों? इसको साप्ताहिक योजना भी कहा जाता है माइक्रोसाइकिल को। तो यहाँ पे सात दिन, option number A correct answer हो जाएगा। एंड दोस्तों फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रशिक्षण में माइक्रोसाइकिल की अवधि होती है कितना होता है? तो तीन से दस दिन तक होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होता होगा। तीन से दस दिन नहीं दिया रहेगा तो एक सप्ताह सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियत कालन चक्र यानी पीरियोडाइजेशन साइकिल में चरम चक्र की अवधि होती है। तो चरम चक्र की अवधि कितना होती है? चार से छह सप्ताह, तीन से छह सप्ताह होता है दोस्तों। यहाँ पे चार से छह दिया है, यही यहाँ पे क्वेश्चन आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवधिकालीनता के अंतर्गत कितने काल होते हैं? तो दोस्तों अवधिकालीनता के अंतर्गत कितने काल होते हैं? तो इसके अंतर्गत ऑप्शन नंबर बी तीन काल होते हैं। कौन कौन से काल होते हैं दोस्तों? यहाँ पे preparatory period, competition period and transitional period, तीन काल होते हैं। या ये नहीं दिया रहेगा तो माइक्रो चक्र, मेसो चक्र, माइक्रो चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खेल प्रशिक्षण का उद्देश्य है शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल फिटनेस, यांत्रिक कौशल, युक्ति कौशल, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों खेल प्रशिक्षण का उद्देश्य क्या है? फिजिकल फिटनेस यानी शारीरिक दक्षता को पास करना है, युक्ति कौशल जो हम स्किल सीख रहे हैं उसमें हम हा, उसको हासिल करें, एंड युक्ति कौशल। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक परीक्षण का उद्देश्य मुख्य रूप से होता है।
एक परीक्षण का उद्देश्य क्या होता है दोस्तों? यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। परीक्षण के प्रशासन और स्कोरिंग के लिए दिशा निर्देश की स्पष्टता होना चाहिए, मौजूद होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषय पाठ के अंत में शिक्षक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि छात्र कार्यस्थली को इसमें से किस स्थिति में छोड़ें। तो दोस्तों यहाँ पे शिक्षक पाठ समाप्त करने के बाद अंत में कार्यस्थली को किस रूप में छोड़ना चाहिए उसको, तो सकारात्मक सोच के साथ छोड़ना चाहिए, जिसे उनकी जांच अवश्य कर, सकारात्मक सोच उत्पन्न होने की जांच अवश्य कर लेना चाहिए। यह उतना आवश्यक नहीं है कि छात्र एक ही बार में विषय के पाठ को समझ ले, जितना कि उनमें विषय के प्रति सकारात्मक सोच उत्पन्न होता है होना। विषय के प्रति सकारात्मक सोच यदि छात्रों में शिक्षक द्वारा उत्पन्न किया जाता है तो वह भविष्य में भी उन्हें पाठ के विषय में समझाने में सफल हो सकते हैं। क्योंकि दोस्तों दो बालक एक जैसा नहीं समझ सकते, इसलिए उसको सकारात्मक सोच के साथ पाठ के अंत में छोड़ना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सामान्यतया पाठ्यक्रम को समझा जाता है किसी संस्था द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम, कि शिक्षक के नेतृत्व में छात्रों की कार्यविधि, की सामान्य विषय वस्तु की निर्धारित सीखने का अनुभव। तो दोस्तों पाठ्यक्रम अक्सर किसी संस्था द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों पाठ्यक्रम जो होता है निर्देशात्मक होता है, जो केवल यह निर्दिष्ट करता है कि एक विशिष्ट ग्रेड या मानक प्राप्त करने के लिए किन विषयों को किस स्तर तक समझना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य पाठ्य योजना की तुलना में विशेष पाठ्य योजना होती है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है व्यवस्थित एवं विस्तृत, विस्तारित, लघु एवं विषय केंद्रित, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि सामान्य पाठ्य योजना जनरल लेसन प्लान की तुलना में विशिष्ट पाठ्य योजना स्पेसिफिक लेसन प्लान होती है। तो कैसा होता है? तो सामान्य लेसन प्लान पाठ्य योजना से विशेष पाठ्य योजना जो है लघु एवं विषय केंद्रित होती है। ठीक है, यहाँ पे विशेष शब्द आया है वहां पे विषय केंद्रित पाठ्य योजना होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा और खेलों में निम्न में से किस क्षेत्र में हाल के दशक में शानदार वृद्धि की है? तो दोस्तों यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा शोध और विकास में। शारीरिक शिक्षा और खेलों में निम्न शोध और विकास में शानदार वृद्धि किया है हाल के दशकों में।
प्रत्येक खेल के क्षेत्र में शोध और विकास पर गहन अध्ययन किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप पुराने रिकॉर्ड टूटने और नए रिकॉर्ड बनते जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से प्रशिक्षण भार न तो इतना कम हो और न ही इतना ज्यादा हो तो उसे हम क्या कहते हैं? इसका option number C correct answer हो जाएगा, ऑप्टिमल लोड। दोस्तों जब एक खिलाड़ी की क्षमता के हिसाब से प्रशिक्षण भार न तो इतना कम होता है न इतना ज्यादा होता है तो उसे ऑप्टिमल लोड कहते हैं। यह प्रशिक्षण भार प्रायः शारीरिक अनुकूलन में वृद्धि करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब छात्र घुमावदार दौड़ कर रहे होते हैं तो उनके शिक्षक का लक्ष्य जानना होता है कि वह कितने घुमावदार दौड़ यानी कि दोस्तों शटल रन या कोई भी घुमावदार दौड़ जिसमें तो उसको क्या जांचने के लिए शिक्षक का लक्ष्य होता है, क्या जानना होता है उसमें? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि वो कितने चपल हैं। ठीक है, कितने चपल हैं, ये एजिलिटी नापता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समन्वय योग्यताओं को कितने प्रकार में बांटा गया है, वर्गीकृत किया गया है? तो दोस्तों समन्वय योग्यताओं में एकताओं को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। समन्वय एकता यानी कोऑर्डिनेशन एबिलिटी को सात भागों में बांटा गया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सात भागों में कौन कौन से भागों में बांटा गया है दोस्तों? इसका मैंने ट्रिक बनाया है, A B C D R R O, ये सात आपके समन्वय एकता यानी कोऑर्डिनेशन एबिलिटी के प्रकार हैं। ए से एडाप्टेशन एबिलिटी, बी से बैलेंस एबिलिटी, सी से क्यूपलिंग एबिलिटी, डी से डिफरेंशिएशन एबिलिटी, आर से रिदमिक एबिलिटी, फिर आर से रिक्रिएशन एबिलिटी, रिएक्शन एबिलिटी, ओ से ओरिएंटेशन एबिलिटी। इस सात प्रकार के समन्वयकता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस सेकेंड सिट अप से इनमें किसका परीक्षण होता है? तो दोस्तों सिट अप मापता क्या है? ये हमारे पेट की शक्ति, सहन शक्ति और गति को मापता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों तीस सेकेंड सिटअप्स जो है हमारे पेट की शक्ति, सहन शक्ति और गति का परीक्षण करता है, जो अलग-अलग आयु वर्ग एवं लिंग के अनुसार इस परीक्षण के अलग-अलग मानक निर्धारित हैं, जिनकी सहायता से खिलाड़ियों का परीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबवत कूद द्वारा शक्ति मापने को और किस रूप में भी जाना जाता है? लंबवत कूद दोस्तों यानी वर्टिकल जंप द्वारा शक्ति मापने को और किस रूप में जाना जाता है? तो लंबवत कूद यानी कि वर्टिकल जंप की खोज किया था डुडले सार्जेंट ने, और यह किसी व्यक्ति या एथलीट द्वारा स्थिर खड़े हुए स्थिति में ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर अधिकतम ऊंचाई तक कूदने में प्रयुक्त की जाती है, शक्ति की माप करती है। तो दोस्तों डुडले सार्जेंट ने वर्टिकल जंप को विकसित किया था, इसलिए इनके नाम पर वर्टिकल जंप यानी लंबवत कूद को सार्जेंट कूद के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खींचना यानी पुलिंग और धक्का देना यानी पुशिंग कौशल सामान्यतः प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर ए दिया है टेनिस, बैडमिंटन, वॉलीबॉल, इसमें न धक्का देना है न खींचना है, दोनों नहीं है। हॉकी, सॉकर, हैंडबॉल इसमें भी नहीं है। सी है आपका कुश्ती, तीरंदाजी, रोइंग। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुश्ती में भी आप खींचते हैं और धक्का देते हैं यानी पुलिंग और पुशिंग करते हैं। तीरंदाजी में भी पहले तीर को खींचते हैं तब फिर छोड़ते हैं, और रोइंग में भी जो पानी में होता है तो इसमें भी वही होता है। तो ऑप्शन नंबर सी कुश्ती, तीरंदाजी, रोइंग में पुलिंग और पुशिंग यानी खींचना और धक्का देना कौशल प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर में राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है? कोलकाता, बंगलोर, पटियाला, पटना। तो कोलकाता में दोस्तों नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान के नेताजी सुभाष पूर्वी केंद्र है कोलकाता में, और बंगलोर में नेताजी सुभाष दक्षिणी केंद्र है, जबकि पटियाला में नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान अवस्थित है, जबकि पटना में भारतीय खेल प्राधिकरण का कोई भी खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में कब शुरू किया गया? तो दोस्तों यह 7 मई 1961 को एनएसएनआईएस की शुरुआत हुई। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यह एनएसएनआईएस यानी नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान जो है वो तत्कालीन केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर के एल श्रीमाली ने 7 मई 1961 को national institute of sports Patiala द्वारा का उद्घाटन किया, जिसका नाम वर्ष 1973 में नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान रखा गया। सबसे पहले 1961 में एनआईएस के नाम से शुरू किया गया था और जिसका नाम 1973 में एनएसएनआईएस नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान रखा गया।
इस संस्था का कार्य क्या है दोस्तों? नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान का कि देश में खेलों को प्रोत्साहन देता है, उच्च कोटि के प्रशिक्षक तैयार करता है, टीमों को ओलंपिक खेलों, राष्ट्रमंडल खेलों, एशियाई खेलों के लिए प्रशिक्षित करता है और उचित वैज्ञानिक प्रशिक्षण या कोचिंग देना देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी राष्ट्रीय क्रीड़ा संस्थान पटियाला की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? 1961 में, option number B. Next question है, इसमें किसे किसी प्रबंधन का मुख्य बिंदु कहते हैं? यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा प्रबंधन का मुख्य बिंदु है सभी में आपसी सहयोग एवं विश्वास। सभी में आपसी सहयोग एवं विश्वास प्रबंधन का मुख्य बिंदु कहलाता है। प्रबंधन का अर्थ होता है उपलब्ध संसाधनों का दक्षतापूर्वक तथा प्रभावपूर्ण तरीके से उपयोग करते हुए लोगों के कार्यों में समन्वय करना ताकि लक्ष्यों की प्राप्ति सुनिश्चित की जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंधन के प्रशासकीय सिद्धांत को किसने विकसित किया? तो दोस्तों प्रबंधन के प्रशासकीय सिद्धांत को हेनरी फेयाल ने विकसित किया, option number A, Henri Fayol ने विकसित किया। प्रशासनिक प्रबंध सिद्धांत एक संपूरक के रूप में किसी संगठन को डिजाइन करने के लिए एक तर्कसंगत मार्ग या उपाय खोजने का सार्थक प्रयास करता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों, एंड ज्यादा से ज्यादा शेयर किया कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं वीडियोज डेली बेसिस से बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।